हेलो, नमस्ते, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग भी बहुत ही अच्छे होंगे। मेरे चैनल में आप लोग का फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है। तो दाल बना रही हूँ, आप लोग देख रहे हैं कि ये है काली मसूर की दाल, जो कि बहुत ही फ़ायदेमंद होती है, साबुत काली मसूर की दाल। तो मैं आज ये बनाऊंगी और आप लोग के साथ शेयर करूंगी कि मैं कैसे बनाती हूँ। तो यहाँ दूसरी गैस पे मैंने चढ़ाई हुई है चाय। मैंने masoor daal को अच्छी तरह से धो लिया है। ये डायरेक्ट जो है, ये मैंने दुकानें से नहीं ली है, ये मेरी एक दोस्त ने दिया है। उसके खेत में हुए थे, उसके घर से आए थे, तो वो मुझे हर एक साल देती है क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है काली मसूर के दाल और मेरे इधर नहीं मिलती है। तो उसमें ना थोड़ी सी मिट्टी होती है, तो मैं पहले उसको अच्छे से धो देती हूँ, कुछ देर पानी में छोड़ देती हूँ ताकि मिट्टी जो है नीचे बैठ जाती है और उसकी जो भूसे वगैरह ये छिलका वगैरह होते हैं वो सब ऊपर आ जाते हैं, तो फिर अच्छी तरीके से साफ़ हो जाते हैं। तो मैं वही करके उसके बाद मैंने उसे उबाल लिया है। उबाल सिर्फ एक सीटी लगाई है ताकि दाल जो है ना वो खुलनी नहीं चाहिए, वो तभी अच्छी बनती है। फिर मैंने पैन को गरम करके उसमें तेल डाला, टमाटर, जीरा, करी पत्ता, प्याज डालकर हल्के फ्राई किए। टमाटर डालने के बाद मैंने थोड़ी सी नमक डाली ताकि टमाटर और प्याज जो है ना वो गल जाए, तो फिर अच्छे लगते हैं। फिर मैंने वही सारे मसाले डाले, धनिया पाउडर, मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर और गरम मसाला भी मैंने एक चम्मच डाला है और थोड़ा सा पानी डाल दिया ताकि मसाले जो हैं अच्छी तरह से मिल जाए और अच्छी तरह से पके। गैस को एकदम धीमी आंच पर रख के मैंने छोड़ दिया और यहाँ देखिए मेरी masoor daal कितनी अच्छी तरह से इसमें उबाल आई है कि एकदम बिल्कुल भी नहीं टूटा है। तो जब मसाले भून गए तो मैंने उनको सारे मसूर को मैंने डाल दिया और दो से तीन मिनट फ्राई करने के बाद इसमें मैंने डाल दिया पानी। और पानी आप ग्रेवी आप जितना चाहे मर्जी रख सकते हैं। मैं रोटी के साथ खाने के लिए बना रही हूँ तो मैं थोड़ा सा ग्रेवी कम ही डालूँगी। साथ में मैंने डाले नमक और इसे ढक दिया और देखिए इस तरीके से बन के तैयार हो गया मसूर का दाल, जो कि बहुत टेस्टी होती है। डॉक्टर भी सलाह देते हैं साबुत masoor daal खाने की। तो आप लोग को पसंद आए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे पिछले वीडियो को भी ज़रूर।